Hi, this is Neha and I welcome you all to this class, जिसमें आज हम क्लास इलेवेंथ के chapter number one what is psychology के इस लास्ट पोर्शन को डिस्कस करेंगे। ये लास्ट वीडियो है इस चैप्टर का जिसमें हम डिटेल एक्सप्लेनेशन करेंगे, जैसा कि हम पिछले सारे वीडियोज़ में करते आए हैं। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख भी सकते हैं, ये जो एक टॉपिक है psychologist at work, इसको आज हम डिस्कस करेंगे। पिछले जो हमारा ला इससे प्रीवियस क्लास थी उसमें हमने कुछ साइकोलॉजिस्ट के बारे में बात की थी, तो वहाँ पर आपने कुछ तो इसको समझ लिया है, लेकिन फिर भी इस वीडियो में हम इस टॉपिक को ज़रूर कवर करेंगे। और नेक्स्ट टॉपिक जो हमारा आज के क्लास में होगा वो होगा ये आपका psychology in everyday life. ये एक बहुत जनरल सा टॉपिक है पर एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। अब मैं आपको ये बताते चलूँ कि इन दो टॉपिक्स में से कम से कम तीन क्वेश्चंस बनते हैं और वो क्या-क्या होते हैं। पहले इसी टॉपिक को बता देती हूँ कि how is psychology useful in everyday life. बहुत कॉमन क्वेश्चन है। आप अगर psychology को अंडरस्टैंड कर चुके हैं तो आप अपने आसपास होने वाली डिफरेंट सिचुएशंस में कैसे psychology इंपॉर्टेंट होती है इसको बहुत ईजीली लिख सकते हैं क्वेश्चन के आंसर में। बट फिर भी इस टॉपिक में क्या दिया है ये मैं आपको ज़रूर समझाऊंगी इसी बुक की हेल्प से। और ये जो हमारा पहला टॉपिक है psychologist at work, इसमें से दो क्वेश्चन बनते हैं। एक क्वेश्चन तो बड़ा ही कॉमन है जो पूछा जाता है कि what is the difference between clinical and counselling psychologist. तो ये एक डिफरेंस वाला जो इसका स्पेसिफिक वीडियो मैंने बनाया है, जहाँ पे बोर्ड पर मैंने क्लिनिकल और काउंसलिंग साइकोलॉजिस्ट के डिफरेंसेस को पॉइंट वाइज समझाया है। तो मैं चाहूँगी कि आप उस वीडियो को, ये जो आप देख सकते हैं स्क्रीन पर अभी दिख रहा है आपको, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। इस वीडियो को आप ज़रूर देखिए, पूरा देखिए और बहुत अच्छे से वो पॉइंट्स हैं अपने पास, अपनी नोटबुक में नोट भी कर लीजिए। इसके अलावा जो दूसरा क्वेश्चन सेम टॉपिक से बनता है वो ये बनता है कि what are the different psychologist at work, कौन कौन से साइकोलॉजिस्ट होते हैं जो हमें psychology की फील्ड में देखने को मिलते हैं। एक चीज़ मैं आपको हाईलाइट के फॉर्म में समझा देना चाहती हूँ कि जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं clinical, counselling, community, school psychologist, organisational psychologist. तो वैसे तो ये बड़ी ही अंडरस्टूड बात है, फिर भी मैं कहना ज़रूर चाहूँगी यहाँ पे कि क्योंकि हमारी बुक में सिर्फ फाइव दिए हैं, इसका ये बिल्कुल भी मतलब नहीं है कि वो बस फाइव टाइप्स के ही साइकोलॉजिस्ट होते हैं या फिर आप बाउंड हैं उन्हीं फाइव के बारे में लिखने के लिए। अगर आपकी बेटर अंडरस्टैंडिंग है, आपने और डिटेल में चीज़ों को पढ़ा है, तो आप इसके अलावा भी जो साइकोलॉजिस्ट होते हैं उनके बारे में लिख सकते हैं और बिल्कुल आपको लिखना चाहिए बिना किसी भी डाउट के। तो आज के इस वीडियो को हम बुक से स्टार्ट करते हैं। और मैं आपको अगेन ये चीज़ रिमाइंड करा दूं कि पूरी प्लेलिस्ट है जिसमें आप पिछले सारे वीडियोस को देख सकते हैं, वहाँ पर भी मैंने आपको बुक से ही एक्सप्लेन किया है। थोड़ा सा वीडियो का पैटर्न जो है वहाँ पे डिफरेंट है, लेकिन यहाँ पे मैं आपको डायरेक्ट बुक से ही एक्सप्लेन कर रही हूँ। चलिए शुरुआत करते हैं quickly. Psychologist today work in a variety of settings where they can apply psychological principles for teaching and training people To cope effectively with the problems of their life. Basically psychologist का वर्क क्या होता है कि वो डिफरेंट वर्क सेटिंग में, वैरायटी ऑफ सेटिंग्स का मतलब हो गया, अगर स्कूल में कोई साइकोलॉजिस्ट वर्क कर रहा है तो वो बच्चों पर, पेरेंट्स पर या टीचर्स के जो इश्यूज़ हैं स्कूल में, मैनेजमेंट के जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, उनके लिए वर्क करेगा। अगर कोई साइकोलॉजिस्ट जो है वो कम्युनिटी साइकोलॉजिस्ट है तो वो सोशल लाइफ में आने वाले इश्यूज़ को रिजॉल्व करेगा। इसी तरीके से साइकोलॉजिस्ट जिस भी वर्क सेटिंग में होते हैं, जो सेटिंग वर्ड है यहाँ पे वो यही एक्सप्लेन करता है कि जिस किसी वर्क एरिया में सेटिंग में होते हैं उसी के हिसाब से वो वर्क को डील करते हैं। Often referred to as human service areas, they include clinical counseling, community, school and organizational psychology. Human service areas क्यों मेंशन किया जाता है? क्योंकि ऐसा कोई भी एरिया नहीं है जहाँ पे साइकोलॉजिस्ट वर्क करते हों और वो ह्यूमन से एसोसिएटेड ना हो। क्योंकि देखिए जो हम ह्यूमंस होते हैं ना, उन्हीं का तो ब्रेन सबसे ज़्यादा एक्टिव होता है और ये psychology कनेक्टेड तो इसी चीज़ से है, माइंड से, ब्रेन से, हमारे डिफरेंट एट्रीब्यूट से, तो ये सब हमें ह्यूमन में ही देखने को मिलेंगे। तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पे ह्यूमन सर्विस एरियाज़ को मेंशन किया जाता है। अब हम पहले क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट की बात करते हैं, इनका बेसिक वर्क क्या होता है मैं आपको ये समझाते चलूँ। लास्ट वीडियो जो मैंने आपको मेंशन किया था उसे देखना मत भूलिएगा, उससे आपको और अच्छे से डिटेलिंग मिलेगी और भी ज़्यादा डिफरेंट पॉइंट्स मिलेंगे जो मैं शायद यहाँ डिस्कस ना भी करूँ। Clinical psychologist specialize in helping clients with behavioural problems by providing therapy for various mental disorders and in case of anxiety और फियर और विद स्ट्रेस एट होम और एट वर्क। ये कहते हैं कि क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट जो होते हैं वो सबसे ज़्यादा क्या सॉल्व करते हैं? बिहेवियरल प्रॉब्लम्स, बिहेवियरल इश्यूज, यानी पर्सन का जो बिहेवियर है ना हमेशा वही अबनॉर्मल होता है, उसी को ट्रीट किया जाता है। किसकी हेल्प से? By providing therapies, different therapies. ये थेरेपीज़ वो मेथड्स होते हैं, वो ट्रीटमेंट के तरीके होते हैं जिनकी हेल्प से ये बिहेवियरल इश्यूज फिक्स किए जाते हैं। और वेरियस मेंटल डिसऑर्डर्स भी हो सकते हैं, जैसे एंग्जाइटी होना, किसी पर्सन को किसी बात का फोबिया हो जाना, फियर जनरेट हो जाना, घर पे, वर्क प्लेस पे या दोस्तों से मिलने में कोई हिचकिचाहट होना, कोई भी प्रॉब्लम है किसी भी तरीके की जिसको साइकोलॉजिस्ट डील करते हैं, clinical psychologist basically by using therapy. ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है कि वो थेरेपी यूज़ करते हैं। They work either as private practitioner और एट हॉस्पिटल्स। वो पर्सनली भी वर्क करते हैं, जैसे आप जानते हैं डॉक्टर्स, आपने देखा है इतना पढ़ाई करने के बाद क्या होता है, या तो वो किसी गवर्नमेंट कॉलेज में, गवर्नमेंट स्कूल में या गवर्नमेंट जो ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं वहाँ पर वर्क कर रहे होते हैं, या फिर अपना खुद का क्लिनिक खोल लेते हैं। तो बिल्कुल क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट भी इसी तरीके से वर्क करते हैं। मेंटल इंस्टीट्यूशंस जो होते हैं जहाँ पे ड्रग एडिक्शन को रिमूव किया जाता है, इस तरह की जगहों पर भी वो वर्क करते हैं, या फिर सोशल एजेंसीज के साथ भी वो लग जाते हैं। जैसे किसी सोशल, बड़े सोशल कॉज को अगर कोई उठा लेता है तो उसके साथ भी साइकोलॉजिस्ट की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि लोग, लोगों के बीच अगर किसी भी तरह की अवेयरनेस की जा रही है, उस अवेयरनेस को लोग किस तरह से लेंगे ये एक नॉर्मल पर्सन नहीं सोच सकता। वो उस कॉज के लिए वर्क तो कर सकता है, मगर अल्टीमेटली उसको भी साइकोलॉजिस्ट की ज़रूरत पड़ती है। तो हर जगह पे साइकोलॉजिस्ट काम आते हैं।
They may be involved in conducting interviews and administering psychological test to diagnose the client's problem. ये भी हो सकता है कि clinical psychologist different psychological test की हेल्प से किसी क्लाइंट के प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व करें, इसके लिए वो अपने क्लाइंट का पहले प्रॉपर इंटरव्यू लेते हैं, ये बहुत ज़रूरी है। And use psychological methods for their treatment and rehabilitation. Rehab centre जहाँ पर लोगों के डिफरेंट एडिक्शंस को रिमूव किया जाता है या फिर रिहेबिलिटेशन प्रॉपर वे में किया जाता है। Job opportunities in clinical psychology attract quite a few to this field of psychology. Clinical psychology की फील्ड ऐसी है जब बहुत सारे लोग जो भी psychology पढ़ते हैं वो क्लिनिकल की तरफ अट्रैक्ट होते ही, एक मैग्नेटिज्म है इसमें different kind of clinical psychologist की फील्ड में, तो लोग बनना चाहते हैं, जो लोग भी psychology पढ़ते हैं वो क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट ज़रूर बनना चाहते हैं। तो ये एक काफ़ी अट्रैक्टिंग वर्क प्लेस क्रिएट करता है डिफरेंट psychology लर्नर्स के लिए। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं काउंसलिंग साइकोलॉजिस्ट। जैसा कि वर्ड है काउंसलिंग, तो काउंसलिंग करना यहाँ पे एक मेजर वर्क होता है। And these work with persons who suffer from motivational and emotional problem. Majorly counselling का मतलब होता है is more about the talk therapy. जो हमने अभी यहाँ पे बात की थी, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट ये भी टॉक थेरेपी करते हैं, लेकिन इनकी थेरेपी और स्पेसिफिक हो जाती है। जैसे अगर मैं अभी नाम लूँ यहाँ पर, जो शायद आपने अभी तक नहीं सुना है क्योंकि क्लास इलेवेंथ में आपने सी बी टी टर्म शायद ही सुना हो, और अगर आप बहुत ज़्यादा psychology लवर हैं तो ज़रूर सुना होगा। जैसे कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी एक मैं एग्जाम्पल के लिए यूज़ कर रही हूँ, ये एक स्पेशल टेक्निक हो गई। अभी मैं डिटेल में नहीं जा रही हूँ कि ये क्या होती है, बट एक स्पेशल टेक्निक हो गई, तो इसको क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट यूज़ करते हैं। लेकिन काउंसलिंग साइकोलॉजिस्ट ये स्पेशल थेरेपीज़ या टेक्निक्स यूज़ नहीं करते हैं, they use the basic therapy. Basic therapy means जिसको हम टॉक थेरेपी कहते हैं, जो हर कोई कर सकता है। अ, ये भी कहना शायद गलत ही हो जाएगा कि हर कोई कर सकता है, बट हाँ, हर टाइप का साइकोलॉजिस्ट तो ज़रूर कर सकता है, क्योंकि हर पर्सन के लिए तो हम नहीं कह सकते ना कि कोई भी टॉक थेरेपी कर लेगा तो फिर फ़र्क ही क्या रह जाएगा। लेकिन हर टाइप के जो साइकोलॉजिस्ट होते हैं, जितने भी डिफरेंट टाइप के साइकोलॉजिस्ट होते हैं, एक चीज़ सब में कॉमन देखने को मिलती है, they can do talk therapy. I hope you clear with the word talk therapy. थोड़ा सा जूम इन कर लेते हैं, चलिए। तो counselling psychologist work with person who suffer from motivational and emotional problems. The problems of their client are less serious than those of the clinical psychologist. यहाँ पे प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा सीरियस नहीं होती है, तो यानी अगर किसी भी पर्सन के बिहेवियर में भी कुछ इश्यूज देखने को मिल रहे हैं तो वो बिल्कुल ही बेसिक लेवल पर काउंसलिंग साइकोलॉजिस्ट की हेल्प से टैकल किए जा सकते हैं। लेकिन अगर वो ज़्यादा सीरियस होंगे तो हमें क्लिनिकल के पास जाना पड़ेगा। A counseling psychologist may be involved in vocational rehabilitation programs or helping persons in making professional choices or in adjusting to new and difficult situations of life. Counselling psychologist का मैं आपको एक बेहतरीन एग्जाम्पल देती हूँ जो आप, जिस पे बिल्कुल आप एग्री करेंगे। आपके स्कूल में काउंसलर, एकेडमिक काउंसलर टाइप होते हैं जो आपको ये बताते हैं कि आपको एलेवेंथ के बाद, ट्वेल्थ के बाद क्या करना चाहिए या टेंथ के बाद आपको कौन सी स्ट्रीम चूज़ करना चाहिए। They are more जनरली तो देखिए स्कूल्स में क्या होता है कि अगर प्राइवेट स्कूल्स हैं तो मे बी वो अगर नहीं अपॉइंट कर रहे हैं कोई काउंसलिंग साइकोलॉजिस्ट तो ये काम psychology टीचर से ही करवा लिया जाता है, क्योंकि of course they can do it and they can do it very well as of course. तो काउंसलिंग साइकोलॉजिस्ट का वो रोल प्ले करते हैं काउंसलिंग करना, जैसे करियर काउंसलिंग। आपने करियर काउंसलर वर्ड तो डेफिनेटली सुना होगा, अगर और कुछ भी नहीं सुना है तो करियर काउंसलर वर्ड सुना होगा। वही करियर काउंसलर का जो वर्क होता है नॉर्मली स्कूल्स में टीचर्स से कराया जाता है। Mean they do it with their own choice and they generally do this work of counselling psychologist. Alright, counselling psychologist work for public agencies such as mental health centres, hospital, schools, colleges and universities. मैंने आपको स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी का एग्जाम्पल तो यहाँ पे भी दिया ही है, इसके अलावा भी ये बहुत सारी जगह देखने को मिलते हैं। कम्युनिटी साइकोलॉजिस्ट, इसमें हम क्या लिखेंगे इस टॉपिक में? कम्युनिटी साइकोलॉजिस्ट जैसा कि वर्ड है, they generally focus on problems related to community mental health. ये एक थोड़ा ग्रुप लेवल पर चली जाती है, जैसे ऊपर के केस में हमने देखा काउंसलिंग या क्लिनिकल में इंडिविजुअल की बात हो रही है। अगर आप, अगर किसी को रिलेशनशिप एडवाइज़र है, रिलेशनशिप काउंसलिंग कर रहे हैं तो भाई उसकी पर्सनल लाइफ का इशू हो गया। करियर काउंसलिंग कर रहे हैं तो वो भी इंडिविजुअल होगा। लेकिन कम्युनिटी साइकोलॉजिस्ट एक बड़े लेवल पर चीज़ें बढ़ जाती हैं, मतलब ये एक स्टेप और बढ़ जाते हैं। और कम्युनिटी साइकोलॉजिस्ट जो होते हैं they work for mental health agencies, private organisations and state government. थोड़ा बड़े लेवल मास पॉपुलेशन को ये टारगेट करते हैं। They help the community and its institution in addressing physical and mental health problems. In rural areas, they may work to establish a mental health center. ऐसा भी हो सकता है कि जहाँ पर मेंटल हेल्थ को लेकर लोग बिल्कुल भी जागरूक नहीं है, बिल्कुल भी अवेयर नहीं है, तो वहाँ पर कोई अपना सेंटर स्टैब्लिश कर दिया। फिर अगेन आप देख सकते हैं कि मास पॉपुलेशन को ही ये सेंटर पे ले रहे हैं। In urban areas, they may design a drug rehabilitation program. Many community psychologists also work with special populations such as the elderly or physically or mentally challenged. किसी भी तरीके के गिफ्टेड लोग होते हैं या स्पेशल चिल्ड्रन जो होते हैं, सी डब्ल्यू एस एन वाली कैटेगरी, उसमें कम्युनिटी साइकोलॉजिस्ट वर्क करते हैं। Besides the redirection and evaluation of various programs and plans, community based rehabilitation is of major interest to community psychologist. तो ये मेजरली मैंने आपको समझाई दिया, इसमें मोटे मोटे पॉइंट्स यही निकल कर आते हैं। ये कम्युनिटी में मास पॉपुलेशन को टारगेट करते हुए बड़े इश्यूज़ को रिजॉल्व करते हैं, काइंड ऑफ अवेयरनेस ये स्प्रेड करते हैं and they are called community psychologist. और ओवरऑल इनका वर्क मेंटल हेल्थ से रिलेटेड ही होता है। स्कूल साइकोलॉजिस्ट की अगर हम बात करें तो ये भी कह सकते हैं कि बात तो हम कर ही चुके हैं, बट फिर भी मैं आपको बता देती हूँ। School psychologist work in educational system, simple सी बात है, and their roles vary according to the level of their training. किस तरीके के हमने काउंसलर को अपॉइंट किया है, किस तरीके के स्कूल साइकोलॉजिस्ट को हमने अपॉइंट किया है। करियर काउंसलिंग भी कर सकते हैं वो, उस ऑफिस पॉलिटिक्स या कॉन्फ्लिक्ट्स इनको भी रिजॉल्व कर सकते हैं, पेरेंट्स और टीचर के बीच के रिलेशनशिप को भी इस्टेब्लिश कर सकते हैं। तो बहुत सारा काम हो सकता है स्कूल साइकोलॉजिस्ट का। ये पूरी तरीके से डिपेंड करेगा कि हमने किस पर्पज़ से और किस ट्रेनिंग के, के अंडर उनको हायर किया है। For example, some school psychologist only administers test, whereas other also interpret test result to help students with their problem. कभी कभी जो कुछ स्कूल साइकोलॉजिस्ट केवल चाइल्ड सेंटर्ड होते हैं, बिल्कुल पूरी तरीके से बच्चों पर ही फोकस्ड होते हैं। They also help in the formulation of school policies. They facilitate communication between parents, teachers and administrators and also provide teachers and parents with information about the academic progress of a student. तो बहुत सारा वर्क होता है। Coming to the organizational psychologist, इनका तो मेन वर्क ही होता है कि ये हर तरीके से ऑर्गेनाइजेशन के वेलफेयर के लिए वर्क करते हैं। Render valuable help in dealing with problems that the executive and employees of an organization tend to face in their respective roles. क्योंकि आप एक स्टूडेंट हैं और अभी आपने ऑर्गेनाइजेशनल वाली लाइफ नहीं देखी, आई I mean mean, आपने अपनी वो लाइफ को नहीं एक्सपीरियंस किया है जिसमें लोग जॉब करते हैं, जॉब्स में होने वाले इश्यूज़ को करते हैं, बट आप किसी ऐसे पर्सन से कांटेक्ट कर सकते हैं जो वर्क करते हों और इसके लिए आप अपने पेरेंट्स से भी बात कर सकते हैं। आप उनसे पूछ सकते हैं अपने वर्क प्लेस पर वो किस किस तरीके की प्रॉब्लम के अक्रॉस आते हैं, तो आप ये समझ पाएंगे कि ऑर्गेनाइजेशनल साइकोलॉजिस्ट वही सब काम करते हैं, यही उनका मेजर वर्क होता है। They provide organizations with consultancy services and organize skill training program in order to enhance their efficiency and effectiveness. Some organizational psychologists specialize in human resource development while others in organizational development and change management program. किसी भी बड़े ऑर्गेनाइजेशन या छोटे के, के लिए भी हम ये वर्ड यूज़ कर सकते हैं। किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर बहुत सारे इंटरनल और म्यूचुअल इश्यूज भी होते हैं, उनको रिजॉल्व करने का काम ये ऑर्गेनाइजेशनल साइकोलॉजिस्ट करते हैं। अब हम आते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, which is psychology in everyday life. इस टॉपिक पर एक सेपरेट वीडियो भी है जो कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। इसको भी आप पॉइंट वाइज, यहाँ पे तो आपको टू द पॉइंट आंसर मिल ही जाएगा अगर आप इसको देखते हैं तो। इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, लेकिन यहाँ पे भी हम बात कर लेते हैं कि किस तरीके से psychology हमारे एवरीडे लाइफ में यूज़ होती है। The discussion above may have clarified that psychology is not only a subject that satisfied some of the curiosities of our mind about human nature, but it is also a subject that can offer solutions to a variety of problem. ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जो एक्चुअली प्रैक्टिकल लाइफ में यूज़ होता है। These may range from purely personal, uh, there is an example given, to those who may be rooted within the family setup. किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम से लेके एक कम्युनिटी लेवल तक की प्रॉब्लम को ये सॉल्व करता है, और इन अ लार्जर ग्रुप और कम्युनिटी सेटिंग जो मैंने अभी आपको बताया, और मे हैव नेशनल और इंटरनेशनल डायमेंशन। साइकोलॉजिस्ट एक छोटी से प्रॉब्लम से लेकर एक बड़ी से बड़ी प्रॉब्लम तक को सॉल्व करने में बहुत हेल्प करते हैं। Problems related to education, health, environment, social justice, women development, intergroup relations etcetera, ये वो मेजर टॉपिक्स हैं जिनको psychology की हेल्प से सॉल्व किया जाता है। और इस पर्टिकुलर फील्ड में वर्क करने वाले क्या कहलाते हैं, उसी पर्टिकुलर फील्ड के साइकोलॉजिस्ट।
While the solution of these problems may involve political, economic and social reforms, interventions at the individual levels are also needed in order to change. Many of these problems are largely of psychological nature and they result from our unhealthy thinking, negative attitude toward people and self and undesirable pattern of behavior. जो भी प्रॉब्लम्स अराइज होती हैं मेजरली वो ह्यूमन के मिसबिहेवियर की वजह से होती हैं, उसकी गलत थिंकिंग की वजह से हो सकती हैं, उसके गलत परसेप्शन की वजह से हो सकती हैं। तो इन सबको सॉल्व करने का काम psychology करती है। A psychological analysis of these problems help both in having a deeper understanding of these problems and also in finding their effective solution. जो भी प्रॉब्लम होती हैं इन साइकोलॉजिकल एनालिसिस जब इनका किया जाता है, मतलब माइन्यूट से माइन्यूट सिचुएशन के बारे में सोचा जाता है, हर एक बारीक से बारीक पॉइंट को बहुत डिटेल में एनालाइज किया जाता है, इसको हम बोलते हैं साइकोलॉजिकल एनालिसिस। जब इन प्रॉब्लम्स का एनालिसिस किया जाता है तो ये हमें सिचुएशन की रूट कॉज तक पहुंचने में भी हेल्प करती हैं और एक इफेक्टिव सोल्यूशन की तरफ ले जाती हैं। The potential of psychology in solving the problems of life is being realized more and more. Media has played a vital role in this respect. You may have seen on television counselors and therapists suggesting solution to a variety of problems related to children, adolescents, adults and the elderly people. आपने देखा ही होगा, मीडिया बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। आपको कोई भी इंफॉर्मेशन पता चलती है, आप मीडिया के थ्रू रिसीव करते हैं, तो वो आपके माइंड पर एक अलग तरीके से इम्पैक्ट डालती है और आप किसी पर्टिकुलर सिचुएशन के बारे में दूसरा एंगल भी देख पाते हैं। You may also find them analyzing vital social problem relating to social change and development, population, poverty, interpersonal or intergroup violence and environmental degradation. Many psychologists now play an active role in designing and executing intervention programs in order to provide people with a better quality of life. Different psychologist जो हैं वो बहुत सारे हमें ऐसे इंटरवेंशन प्रोग्राम भी प्रोवाइड कराते हैं जिनकी हेल्प से हम बेटर क्वालिटी लाइफ को सर्वाइव कर पाते हैं। Hence, it is no surprise that we find psychologists working in diverse settings such as schools, hospital, industries, prisons, business organizations, military establishment, and in private practice as consultants, helping people solve problem in their respective setting. ये एक पॉइंट है जो हम काफ़ी देर से ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि डिफरेंट एरियाज में डिफरेंट साइकोलॉजिस्ट वर्क करते हैं। Besides helping you in rendering social service to others, the knowledge of psychology is also personally relevant to you in your day, day-to-day life. The principles and methods of psychology that you will learn in this course should be made use of in analyzing and understanding yourself in relation to other. जब हम psychology को आगे और पढ़ेंगे तो हम ये जानेंगे कि कैसे ना केवल हमारे खुद के माइंड को बल्कि हम जो दूसरों से कनेक्ट होते हैं, तो जो भी सिनेरियो हम क्रिएट करते हैं, जो भी रिलेशनशिप हम क्रिएट करते हैं, वहाँ पर भी psychology का यूज़ होता है।
It is not that we do not think about ourselves, but very often some of us think very highly of ourselves and any feedback that contradicts our opinion about ourselves is rejected because we engage in what is called a defensive behavior. अगर हमारे बारे में कोई अपना कुछ ओपिनियन देता है और हम कुछ माने बैठे हैं तो हम क्या करते हैं, उसको एक्सेप्ट नहीं करते और बहुत ज़्यादा डिफेंसिव हो जाते हैं। In some other cases persons come to acquire a habit of running down themselves. Both conditions do not permit us to grow. We need to have a positive and balanced understanding of ourselves. You may use psychological principles in a positive manner to develop good habits of study, for improving your learning and memory, and for solving your personal and interpersonal problem by using appropriate decision making strategies. Psychology की हेल्प से ना केवल हम अपनी अच्छी हैबिट्स को इनकलकेट कर सकते हैं, बल्कि हम अपनी लर्निंग मेमोरी को भी इम्प्रूव कर सकते हैं, अपनी पर्सनल और इंटरपर्सनल प्रॉब्लम्स को भी सॉल्व कर सकते हैं। और आगे हम नेक्स्ट चैप्टर्स में और डिटेल में पढ़ेंगे कि किस तरह से हम psychology का यूज़ कर सकते हैं। तो ये था चैप्टर वन जो कि आज हमने कंप्लीट कर लिया है। होप कि आपको समझ में आया होगा। ये जो हमारा टॉपिक था सेकंड वाला psychology in everyday life, इसको मैंने बुक से ज़रूर पढ़ा है, बट आप जो वीडियो मैंने मेंशन किया है उसको देखना मत भूलिएगा, क्योंकि वो वीडियो आपके बहुत काम आएगा। वहाँ आपको प्रॉपर आंसर मिल जाएगा क्वेश्चन का कि उससे हम psychology को हम अपनी एवरीडे लाइफ में किस तरह से यूज़ करते हैं। कुछ भी डाउट आपको इस पूरे चैप्टर में या फिर इस टॉपिक में है तो प्लीज़ पूछना मत भूलिएगा। प्लीज़ ड्रॉप योर कमेंट्स और ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। ये मेरे लिए एक बहुत अच्छी बात रहती है कि मुझे भी थोड़ा बहुत मोटिवेशन मिल जाता है आप लोगों से, जिसकी मुझे भी ज़रूरत रहती है। ओके, तो मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। चलिए मुलाकात होगी नेक्स्ट चैप्टर के साथ। Till then take care, bye bye.